नमस्कार दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों आज मैं आपको अपने इस वीडियो में जिस औषधि पौधे के बारे में दिखाने जा रहा हूँ दोस्तों, जिसकी पहचान कराने जा रहा हूँ, उसको आप ध्यान से देखिएगा। दोस्तों देखिएगा इसके फूल, इसके फूल पीले पीले कलर के होते हैं दोस्तों, और ये पौधा पूरा का पूरा कांटों से भरा होता है। इसके पत्तों में और इसके फलों में कांटे ही कांटे होते हैं, इसकी टहनों में कांटे होते हैं। दोस्तों इसका नाम है सत्यानाशी। दोस्तों ये सत्यानाशी, स्वर्णशीरी, ये सभी रोगों का सत्यानाश करती है दोस्तों, इसलिए इसका नाम सत्यानाशी पड़ा। दोस्तों इसको तोड़ने पर पीला पीला कलर का दूध निकलता है, इसलिए इसको स्वर्णक्षीरी के नाम से भी पहचानते हैं। दोस्तों इसके अगर मैं औषधि गुणधर्म के बारे में बात करूं तो ये अनेक बीमारियों को दूर करने के लिए रामबाण माना गया है। दोस्तों सत्यानाशी कोष्ठ, कोढ़, नपुंसकता, सुजाक, त्वचा रोग, नेत्र रोग, आँखों की सूजन, आँखों की लालिमा, आँखों की धुंध, रतौंधी रोग, दोस्तों आँखों की कालिमा, श्वास रोग और खांसी, सूखी खांसी, कफ प्रकोप, स्नोफीलिया यानी कि सर्दी जुकाम, पेट दर्द, खूनी दस्त, बमन, पेशाब की जलन, पेशाब की रुकावट, पीलिया रोग, दर्द जलोदर, सिफिलिस, शरीर के छाले, फोड़े फुंसी, खुजली, दाह, उपदंश, दाद, खुजली, घाव, नाखून रोग, एक्जिमा और दांत के रोग, मलेरिया बुखार, पथरी जैसी गंभीर समस्याओं को दूर करने के लिए लाभकारी माना गया है। दोस्तों इसके जो ये फल हैं, इन फलों को तोड़ने पर इसमें बीज निकलते हैं। वैसे भी जब ये पक जाते हैं तो गर्मियों में अधिकतर चटक चटक के ये फूट जाते हैं। दोस्तों राई के समान इसमें बीज निकलते हैं। कोई कोई राई के साथ इसका, इसकी मिलावट करते हैं दोस्तों, जिसका तेल निकाला जाता है। ये बहुत ज़्यादा हानिकारक होता है। और दोस्तों ये जो पत्ते दिख रहे हैं, ये जो इसके पुष्प के पत्ते दिख रहे हैं, ये भी बड़ी अद्भुत हैं। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और कुछ इसकी अहम जानकारी हम बताते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और हाँ दोस्तों, वीडियो को शेयर करना ना भूलें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी लोगों तक पहुँच सके। दोस्तों ये नाखून के रोगों को दूर करता है। सत्यानाशी नाखून के रोगों को दूर करने के लिए अद्भुत माना गया है। नाखून रोग में जहाँ पर नाखून में फुंसी हो जाती है, फोड़ा हो जाता है बहुत बड़ा, और साथ ही साथ दोस्तों जहाँ पर नाखून टेढ़े मेढ़े होने लगते हैं, किसी किसी के नाखून किसी किसी के दोस्तों बहुत काले काले ब्लैक होकर के टेढ़े मेढ़े होने लगते हैं, वो नाखून रोग होता है दोस्तों। इसके लिए आपको करना क्या है, इस सत्यानाशी के पत्तों को ले लें और इसकी टहनी को ले लें, इसके पूरे ऊपरी भाग को ले करके दोस्तों और इसको पीसें और पीस करके बगैर पानी डाले आपको पीसना है और कपड़े से छान लें और उसका जो रस निकले ना गाढ़ा गाढ़ा दोस्तों, उस रस को अपने नाखूनों पे लगाना है, अपने हाथ पैर की उस उंगलियों पे लगाना है जहाँ के नाखून टेढ़े मेढ़े हो गए हैं, जिस जगह की नाखून और खाल आपकी जो है काली काली पड़ गई है। ऐसा करने से नाखून को शुद्ध कर देगा, सही कर देगा। जिनके ज़्यादा टेढ़े मेढ़े नाखून होते हैं वो इसका प्रयोग जरूर कर सकते हैं। और दोस्तों इनके बीजों को तोड़ने से या फिर वैसे ही पक जाए, जब जब पक जाए, जब अवस्था में ये देखिएगा इस तरीके से अभी कच्ची है तो भूरे भूरे कलर इसके बीज निकले और दोस्तों पकने पर बीज निकलेंगे काले काले। इन बीजों को पाताली यंत्र के द्वारा तेल निकाल लें और उन तेलों का प्रयोग दोस्तों अगर आप करते हैं तो ये दर्द को दूर करता है। दोस्तों दर्द पे आप इन बीजों का तेल लगाइए तो दर्द को दूर करता है। ये दर्द को, घुटनों के दर्द को, जोड़ों के दर्द को, बदन दर्द को, साइटिका को, सभी इस प्रकार के दर्द में बीजों का तेल लगा सकते हैं। दोस्तों दांत के कीड़ों को करने के लिए आप इन सत्यानाशी के बीजों को ले लें और सत्यानाशी को <coughs> बीजों को लेकर के अगर धुआं लेते हैं तो ये धुएं से कीड़े मर जाते हैं दांतों के। दोस्तों दांतों के कीड़ों को मारने के लिए आप सत्यानाशी के बीजों का धुआं ले सकते हैं। दोस्तों ये एलर्जी में भी बड़ा ही लाभकारी माना गया है। एलर्जी हो, दाद हो, खाज हो, खुजली हो, जैसे चकत्ते जैसे चर्म रोग हो, ऐसे में दोस्तों आप करना क्या है, आपको आपको दोस्तों इसके सत्यानाशी का लेप, ये स्वरस निकाल लें, सत्यानाशी का स्वरस ले लें और लेकर के दोस्तों पानी थोड़ा सा मिला करके लेप बना लें और पूरे बदन पे लगाएं। जहाँ पर भी एलर्जी हो, दाद हो, खाज हो, खुजली हो, सोराइसिस हो, एक्जिमा हो। दोस्तों ये जांघों की जिद्दी दाद को भी दूर करने के लिए अद्भुत माना गया है। दोस्तों एक्जिमा के लिए, दांत के कीड़ों के लिए अद्भुत है। दोस्तों इसको पहचान करें और इसके फ़ायदे ज़रूर लाभ उठाएं। दोस्तों आप इसके स्वरस को पूरे शरीर में लगाएं तो लगाने से सफ़ेद दाग भी दूर होता है। जी हाँ दोस्तों, इसे सत्यानाशी के पौधे को लेकर के और अगर पीस करके आप गाढ़ा गाढ़ा लेप कर ले और सफ़ेद दाग पे लगाते हैं या फिर कुष्ठ पर, गंगेरन पर, जिसमें हाथ और पैरों की दोस्तों उंगलियां गलना शुरू हो जाती हैं, उसमें भी अगर आप विधारा के पत्तों के साथ सत्यानाशी के पत्तों को पीस लें, इसकी टहनी के जो ये देख रहे हैं इसको सभी को लेकर के दोस्तों पीस लें और पीस करके लेप बना लें। गंगेरन की अवस्था में जहाँ पर हाथ और पैरों की उंगलियां गलती हैं उसमें अगर आप लगाते हैं तो ये हाथ पैरों की उंगलियां गलना शुरू होती है और वे ख़त्म करता है और सभी प्रकार के चर्म रोगों को नष्ट करता है। तो दोस्तों जानकारी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर दें।